Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? I hope खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर हमारी दुआ है कि आप लोग हमेशा खुश रहें, पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करें, आपकी लाइफ में ढेर सारी खुशियां आए। और जो लोग प्रेयर को एक्सेप्ट किए थे उन लोगों के लिए मैं बता दूं कि आपका रिश्ता, आपके लाइफ के जो प्रॉब्लम है वो बहुत जल्दी हील हो जाएंगे। जो भी प्रॉब्लम से आप गुजर रहे थे, मैंने आपके लिए वहां पर अर्जी लगा दी है और बहुत जल्द आप देखिएगा कि आपकी लाइफ में टेन टू फिफ्टीन डेज के अंदर बहुत सारी चीजें पॉजिटिव होती हुई दिखेगी। ओके डियर, और डियर यहाँ पर आज हम third party daily update में देखने की कोशिश कर रहे हैं क्या third party और आपके partner की galtiyan maaf करने लायक है। जो आपके partner आपके प्यार को समझ नहीं पाए, जो आपके partner आपके प्यार के साथ खिलवाड़ करके चले गए, क्या उसकी गलतियां माफ करने लायक है? क्या वो third party, चाहे वो फैमिली हो, चाहे वो third party कोई रोमांटिक partner हो, जिसने आपके ऊपर काली क्रियाएं कर कर आपके रिश्ते में इतनी दरारें डाली, क्या वो third party माफ करने लायक है? तो इनकी गलतियां क्या माफ करने लायक है, ये आज का टॉपिक है। और डियर ये दोनों क्या महसूस कर रहे हैं वो सारी चीजें हम देखने की कोशिश करेंगे। अगर आपकी लाइफ में third party है तो ही मेरा वीडियो देखिएगा, वरना स्किप कर दीजिए। मैं हमेशा यही कहती हूँ, जबरदस्ती third party का वीडियो देख के अपनी लाइफ में प्रॉब्लम क्रिएट ना करें। डियर कार्ड से पॉसिबिलिटी बताते हैं, असली डेस्टिनेशन क्या है वो डिवाइन को पता है। और डियर ये timeless reading है, अगर आपके सामने आ रही है तो कहीं ना कहीं यूनिवर्स जो है, डिवाइन जो है, आपको कुछ गाइड करना चाहते हैं, आपको कुछ बताना चाहते हैं। तो चलिए देखते हैं कि क्या इन लोगों की गलतियां माफ करने लायक है, जो आपके partner ने किया, जो इस third party ने किया, क्या इनकी गलतियों को माफ करना चाहिए, क्या इनकी गलतियां माफ करने लायक है, वो चीज के ऊपर है। यहाँ पर हम बता दें कि Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius की एनर्जी है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन की एनर्जी आई है डियर यहाँ पर, ठीक है। तो आप या आपके partner हो सकते हैं Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer, Scorpio, Pisces. Cancer, Scorpio, Pisces की एनर्जी यहाँ पर दिखाई दे रही है। लियो जो है हैवी दिखाई दे रहा है। और ये पास्ट की चीजें बहुत ज्यादा इस रिश्ते को कहीं ना कहीं इफेक्ट कर रही है। और यहाँ पर नाइट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी आई है, the fool की एनर्जी है, एस ऑफ कप्स की एनर्जी है डियर। यहाँ पे सेवन ऑफ सोर्ड, धोखा बहुत दिया है आपके partner ने, आपको उल्लू बहुत बनाया, धोखा बहुत दिया, चीटिंग बहुत करी है, तभी तो जाकर इस third party में इन्वॉल्व हो गया ना। अपनी विश फुलफिलमेंट को पूरा करने के लिए इन्होंने धोखे का सहारा लिया। आप एफर्ट्स लगाते रहे, आप जिंदगी के ऐसे मुकाम पे कि इसको हासिल करना है, इस इंसान के साथ रहना है, अपने इमोशंस इसको देते रहे, है ना। लेकिन इस इंसान ने आपकी जिंदगी में टावर दे दिया, धोखा दे दिया, आपके आपसे मूव ऑन करके गए, वो वाली चीज यहाँ पर दिखाई दे रही है। लेकिन ये कार्ड्स बता रहा है कि इनको वापस भी आपकी तरफ आने का मन कर रहा है और ये प्रपोजल भी आपको दे सकते हैं। यहाँ पर आपके partner की एनर्जी बता रही है, इन मैच्योर वाली एनर्जी आ रही है मुझे, इन मैच्योर वाली बॉटम की एनर्जी से आप देखिए क्या करके गए, ये क्या करके गए हैं। थ्री ऑफ सोर्ड्स, एक अच्छा हंसता खेलता परिवार, एक अच्छे हंसते खेलते लाइफ partner को छोड़कर गए थे ये इंसान। तो यहाँ पर बॉटम की एनर्जी सामने रखी है डियर आप ही के, कि किस तरह की बॉटम की एनर्जी आई है। एक हैप्पी फैमिली को ठुकरा के ये इंसान दिल तोड़ के गए हैं, ठीक है। चलिए कार्ड्स को हम साइड रखते हैं। साइन मैंने आपको बता दिए हैं, कुछ नंबर्स मैं आपको खास बता देती हूँ। एट नंबर जो हो सकता है वो खास खास है, एट एट नंबर आपके लिए कोई खास हो सकता है, सिक्स नंबर खास हो सकता है, सेवन नंबर, नाइन नंबर। और डियर यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि टेन नंबर, सिक्सटीन नंबर जो है वो खास हो सकता है। चलिए, तो ये नंबर्स कुछ खास मुझे यहाँ पर दिखाई दिए। आपकी कमी महसूस हो रही है। अगर हम आपके partner की बात कर रहे हैं तो डियर यहाँ पर दिख रहा है कि आपके जो partner हैं उनको आपकी कमी महसूस हो रही है। एक टाइम था कि वो अपनी जिंदगी मानते थे आपको, एक टाइम था कि आप उनकी सांसों में बसे हुए थे, रग रग में बसे हुए थे। आप जो थे आप भी धीरे धीरे उनको अपनी दुनिया मानने लगे थे, आप भी धीरे धीरे उनके साथ में अटैच होते चले गए। तो मैं पास्ट की एनर्जी देख रही हूँ कि आप अपने partner के साथ में इस तरह से अटैच थे कि आपकी वो दुनिया बन गए थे। तो आप दोनों ही एक दूसरे को अपनी दुनिया मानते थे, अपनी जिंदगी मानते थे। ये चीजें यहाँ पर दिखाई दे रही है। सब कुछ मान बैठे थे आपने उनको अपना, ठीक है। यहाँ पर आपके partner ने जो गलतियां की है वो माफ करने लायक नहीं है। हमारा टॉपिक यही है कि परंतु partner ने जो गलती की है उसे माफ नहीं कर सकते, ठीक है। partner ने आपके प्यार, आपके भरोसे को तोड़ा है डियर, ये चीज यहाँ पर दिखाई दे रही है। partner ने जो जख्म दिया है, partner ने जो आपको दर्द दिया है ना, उसका दिया हुआ दर्द आप कभी भूल नहीं पाओगे, क्योंकि आप उस इंसान से दिल से इतना अटैच थे, आप उस इंसान के दिल में, मतलब आप उस इंसान को अपने दिल में वो जगह दे चुके थे, वो प्यार दे चुके थे कि शायद भूल पाना मुमकिन नहीं है। और आपके partner ने क्या किया, आपके partner ने आपके प्यार को, आपके भरोसे को तोड़ा है। partner ने जो जख्म आपको दिया है ना, जो दर्द आपको दिया है ना, वो दर्द आप कभी नहीं भूल सकते डियर। आपको पता भी नहीं है कि जितना दर्द आपके partner ने आपको दिया है ना, उससे कहीं ज्यादा दर्द वो भुगत रहा है। क्यों? क्योंकि ये उसका कर्मा है। क्योंकि जो इंसान उसकी गलतियां माफ करने लायक नहीं है, उसने आपके साथ में जो किया ना वो गलत था, इस बात का एहसास उसको भी है। तो यहाँ पर दिख रहा है कि जो दर्द आपको दिया, आपसे कई गुना ज्यादा दर्द उस इंसान को भुगतना पड़ रहा है। पीड़ा में है वो इंसान, तड़प रहा है, मछली की तरह तड़प रहा है वो इंसान। क्यों? क्योंकि आपका प्यार उसको याद आ रहा है, आपका दिया हुआ वो इमोशंस, प्यार, फीलिंग, सब कुछ वो मिस कर रहा है। ये चीज यहाँ पर दिख रही है। इस पार्टनर ने किसी तीसरे के मोह में, इस पार्टनर ने किसी third party के मोह में आपके प्यार को ठुकराया था, आपके सच्चे प्यार की वैल्यू नहीं करी इसने, सिर्फ और सिर्फ third party के चक्कर में, किसी थर्ड पर्सन के पीछे आपके पार्टनर ने आपके प्यार को कहीं ना कहीं ठुकराया है और third party के चक्कर में आपका प्यार समझा नहीं है ना, आपके प्यार को इसने समझने की कोशिश नहीं करी। पार्टनर ने सोचा कि आपकी तरह प्यार करेगी ये third party, आपकी तरह third party के साथ में ये अपनी दुनिया को आगे बढ़ा लेंगे। तो यहाँ पर आपके पार्टनर की उम्मीदें third party से कुछ ज्यादा थी। यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि आपके पार्टनर जो थे बेवकूफ थे, मूर्ख बन गए थे इस third party के चक्कर में, है ना। मूर्खता कर बैठे आपके पार्टनर। पार्टनर को समझ आ गया कि आपका प्यार अनोखा था, आपने उनको अनकंडीशनल लव दिया था, आपका प्यार जो है वो उनको समझ आया कि आपने जैसा प्यार दिया ना, अनकंडीशनल लव, वो कोई और नहीं दे सकता आपके पार्टनर को। यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि आपके जैसा प्यार ना मिल पाने के कारण पछता रहे हैं आपके पार्टनर, रो रहे हैं, आपके पास आना भी चाहते हैं, आपकी तरफ अपने कदमों को बढ़ाना भी चाहते हैं, पर इन्होंने जो इनमैच्योर वाली गलतियां करी है, जो गलत डिसीजन इन्होंने ले लिए, गलती पे गलती करते चले गए ना, तो वो इनको अब समझ आ रही है। पार्टनर जान गए हैं कि पार्टनर ने जो गलती की है वो छोटी मोटी गलती नहीं है, वो बहुत बड़ी गलती है और उस गलती की कोई माफी नहीं है और वो माफी के लायक भी नहीं है आपके पार्टनर। और पछतावे की आग में जल रहे हैं डियर आपके पार्टनर, अकेले में घुट रहे हैं आपके पार्टनर। मैं ये देख रही हूँ, घुटन उनको हो रही है, अकेलापन उनको तड़पा रहा है, बहुत ज्यादा मायूसी उनको हो रही है, उदास वो हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनको घुटन हो रही है यहाँ पर कि उनकी सजा। देखिए आज भी अगर हम बात करें तो डियर मुझे ऐसा लग रहा है कि पार्टनर ने हमेशा झूठ बोला है आपको, पार्टनर ने इस रिश्ते में हमेशा आपको अंधेरे में रखा, झूठ बोला, धोखे धोखे में धोखे दिए, धोखे में रखा। आज भी आप पार्टनर के सच से अनजान हो डियर। आपके पार्टनर के कुछ सच ऐसे हैं जो आपको नहीं पता है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आप अनजान हैं उस सच से। वो चाहते तो हैं आपको सब कुछ बताना, उन्होंने जो गुनाह किए, उन्होंने जो इस third party के साथ में रिश्ता बनाया, किस तरह से इस third party को अपनी जिंदगी में लाए, किस तरह से इस third party के साथ में रहने लगे, वो सारी चीजें आपको बताना चाहते हैं। पर उन्होंने जो गुनाह किए हैं उसकी सजा आप जो चाहे दे दो, वो चाहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ डर है उनको। वो सोचते हैं पार्टनर की पार्टनर को आ, ऐसा लग रहा है कि सच्चाई जानकर आप उनसे नफरत करोगे और जो नफरत आप करोगे ना वो शायद आपका पार्टनर सह नहीं पाएगा। इसलिए भी चुप है आपके पार्टनर, स्टक है आपके पार्टनर। आपके दिल में क्या फीलिंग्स है वो जानने की कोशिश यहाँ पर आपके पार्टनर कर रहे हैं। आपसे दूर रहकर जी सकते हैं, पर आपके जो निगाहों से ये गिर गए हैं, आपकी नज़रों से ये जो गिरे हैं, आपकी नज़रों में इनके लिए जो नफरत है वो इन्हें जीने नहीं देगी, ऐसा ये फील करते हैं आपके पार्टनर। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर को लगता है कि ये सब कुछ खो चुके हैं, सब कुछ इनके हाथ से निकल चुका है। आप उनसे नफरत कर रहे हैं, आजकल बहुत ज्यादा आप इनको बुरी नजरों से देख रहे हैं, घृणा भरी नजरों से आप इस इंसान को देख रहे हैं। प्यार कम हो गया है आपका इनके लिए, आपके दिल में घृणा आ गई है इस इंसान के लिए, पार्टनर के लिए बहुत ज्यादा आपके दिल में मैं देख रही हूँ घृणा है। देखिए, इन्होंने गलती करके आपका प्यार, आपका सम्मान सब खो चुके हैं। तो हो सकता है कि इन्होंने गलतियों पे गलतियां करते गए, गलत पे गलत डिसीजन लेते रहे, धोखे पे धोखे देते रहे, है ना। तो जो गलत गलत डिसीजन इन्होंने लिया, आज उस बात को सोचकर इनको लग रहा है कि इस गलत डिसीजन की वजह से, इस गलती की वजह से आपका प्यार, आपका आ, सब कुछ इन्होंने खो दिया। आप जो सम्मान देते थे वो भी खो चुके हैं ये, ऐसा इनको लग रहा है। जो आप इन्हें देते थे ना वो खो चुका है। पार्टनर आपको परेशान करते रहते थे। हो सकता है कि पार्टनर ने एक रूटीन बना लिया था अपना, कहीं ना कहीं आपको परेशान करने का, कहीं ना कहीं एक ऐसा होता है ना कि आपको तकलीफ दे रहे हैं, उनको पता है कि आप खुश नहीं हैं, उनको पता है कि आप बहुत उदास हो इनके बिना, जो धोखा ये दे रहे हैं, जो ये गलतियां कर रहे हैं, आप जानते थे कि ये गलतियां कर रहे हैं और उन्हें भी पता था कि ये गलत कर रहे हैं, फिर भी ये आपको तकलीफ दे रहे थे, है ना। तो परेशान तो ये कर ही रहे थे। हमेशा आप पार्टनर की गलतियों को नजरअंदाज करते आए। आपको पता था कि ये धोखा दे रहे हैं, आपको पता था कि ये मूव ऑन कर रहे हैं, आपको पता था कि यहाँ पर कोई third party है जिसकी वजह से ये आपका दिल तोड़ रहे हैं, लेकिन यहाँ पर दिख रहा है कि आप इनकी गलतियों को नजरअंदाज करते रहे। पार्टनर जानते हैं कि ये गलती जो पार्टनर कर बैठे हैं वो माफी के लायक नहीं है। पार्टनर को तो एहसास पहले ही हो गया है कि ये गलती जो है माफी के लायक नहीं है, आपके साथ गलत किया है, आप दोनों के रिश्ते में यहाँ दरार डाली गई है। तो देखिए यहाँ पर जो दरार डाली गई है, ये रिश्ता जो तोड़ा गया है, ये टूटा नहीं है, ये रिश्ता तोड़ा गया है, धोखा यहाँ पर हुआ है। जितना पार्टनर ने धोखा दिया है उतना यहाँ पर third party, अगर फैमिली है, third party कोई रोमांटिक पार्टनर है, डियर आपके सिचुएशन के हिसाब से आप ले लीजिए कि ये third party कौन है। जो भी third party है जिसकी वजह से आपके साथ में कहीं ना कहीं धोखा हुआ है, आपके रिश्ते में दरार डाली गई है, और ये सब काम हुआ है किसी ऐसी एनर्जीज के थ्रू, किसी ऐसे चीजों के थ्रू, गंदी काली क्रियाओं के थ्रू कि कहाँ पर इनका सहारा लेकर आपके रिश्ते को कहीं ना कहीं, आपके प्यार को, आपके partner को आपसे अलग किया गया है। तो यहाँ पर इस third party ने कहीं ना कहीं कुछ तो ऐसा मैजिक किया है। देखिए ये कार्ड यहाँ पर यही बता रहा है कि ये third party जो है यहाँ पर देखिए किस तरह से अपने इरादों को लेकर बैठी हुई है। ये कभी भी अच्छा नहीं सोच रही है। इसकी एनर्जीज देखिए किस तरह से ये अपनी एक छड़ी को ऊपर ली है और हाथ में एक मैजिक करते हुए दिख रही है। तो यहाँ पर इस third party ने जो मनसा रखी थी, जो भी काली क्रियाएं करी है, उसके बेस पर आपके रिश्ते में कहीं ना कहीं इसने दरार लाई है। आपका रिश्ता जो है टूटा है, आपके रिश्ते में टावर मोमेंट यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ये देखिए यहाँ पर टावर मोमेंट आया है। धोखा आपके partner ने दिया है, ये बात आप नहीं बोल सकते कि partner ने नहीं दिया। यहाँ पर partner आपसे कुछ चीजें छुपा रहे थे, अंधेरे में रखा है उन्होंने इस रिश्ते को, ये भी यहाँ पर समझ लीजिए। पर ये काली क्रियाएं आप पर भारी पड़ी, आपके रिश्ते में टावर मोमेंट आया, बहुत ज्यादा भारी पड़ी है डियर, बहुत ही ज्यादा ब्रेकअप वाली सिचुएशन हो गई, हार्ट ब्रोकन वाली एनर्जी हो गई। और तो और डियर यहाँ पर एक दूसरे के रिश्ते से निकल जाने वाली एनर्जी ज्यादा मुझे दिखाई दे रही है। ठीक है, तो ये सब जो दरार लाई गई है ये third party का ही कोई ना कोई एनर्जी था जिसके कारण आपका रिश्ता यहाँ पर खराब हुआ है। काली शक्तियां उसने आप पर इसलिए डाली थी क्योंकि उसकी बुरी नजर आपके रिश्ते पर थी। वो चाहती थी कि आप हट जाएं रिश्ते से और वो अपनी जगह बना ले, वो अपनी जगह संभाल ले। इसलिए कहीं ना कहीं आपको हटाने के लिए इस रिश्ते पर ये विद्याओं का यूज किया गया है। आप दोनों को खुश रहना, आप दोनों को खुश देखना इससे बना नहीं गया, दर्द दे रही है ये third party. देखिए यहाँ पर ये third party ने partner को पहले भी बातों में लाने की कोशिश करी है, चाहे वो third party फैमिली हो, चाहे वो third party कोई रोमांटिक partner हो, इसने बातों में आपके partner को लेने की पहले भी कोशिश करी है। मुझे लग रहा है आप लोगों के partner जो है एज डिफरेंस है, हो सकता है एज में छोटे हैं और इनमैच्योर वाली एनर्जी है, मैच्योर पर्सन नहीं है डियर, जो अपने डिसीजन पे टिका रहे, बार बार उसके डिसीजन जो है इनमैच्योर वाले पर्सन की तरह है, कभी वो सीरियस डिसीजन नहीं ले पाते हैं, बार बार कंफ्यूजन होना, ये वाले डिसीजन इनके बने रहते हैं। यहाँ पर ये भी दिखाई दे रहा है कि third party ने पहले इन पे कहीं ना कहीं अपना कंट्रोल बनाने की कोशिश करी, अपनी बातों में लाने की कोशिश करी, परंतु वो हार गई। हो सकता है आपके प्यार के आगे इस third party को हार मिली है और फिर उसने इस ब्लैक मैजिक तंत्र मंत्र का सहारा यहाँ पर लिया गया है। ठीक है, आपके प्यार को अपने वश में करने के लिए, आपके partner को अपने कंट्रोल में करने के लिए यहाँ पर बहुत सारी चीजों का एनर्जीज यहाँ पर इफेक्ट करती हुई दिख रही है किसी तरह से। और डियर दिख रहा है कि आप सोचो तो सही कि जो पार्टनर आपसे बात करे बगैर रह नहीं पाता था, जो पार्टनर आपके बिना एक पल नहीं रह पाता था और आपसे बातें नहीं छुपाते थे, ठीक है, वो अचानक से कैसे बदल सकता है, वो अचानक से कैसे विश्वासघात कर सकता है, अचानक से कैसे आपको छोड़ सकता है, किसी थर्ड पर्सन का हो सकता है, कैसे आपसे मूव ऑन हो सकता है। तो ये सारी चीजें आपकी जिंदगी में अचानक सडन हुई है। टावर मोमेंट पूरी तरह से सडन आया, अचानक से पार्टनर झूठ बोलने लगे, अचानक से पार्टनर मूव ऑन हो गए, अचानक से पार्टनर ने दिल तोड़ा। तो ये सारी चीजें कहीं ना कहीं एक साथ आपके ऊपर आई है। जो कभी आपकी आंखों में आंसू नहीं देख सकते थे वो आपके दर्द की, आंसुओं की वजह बन गया है ना। तो ये चीजें यहाँ पर दिखाई दे रही है। आपको यहाँ एक डिवाइन सपोर्ट मिलेगा डियर, क्योंकि यहाँ पर मैं देख पा रही हूँ कि यूनिवर्स जो है, डिवाइन जो है, आपकी लाइफ में एक सपोर्ट दे रहे हैं। एक डिवाइन का प्रकाश आपकी लाइफ की तरफ आ रहा है, आपके रिलेशनशिप में नया मोड़ आएगा। आप देखिएगा कि आपका जो रिलेशनशिप है, आपका लाइफ जो है, उसमें एक न्यू बिगनिंग होने वाली है, क्योंकि दो दो कार्ड्स और यहाँ पर फूल की भी एनर्जी है, ये बता रही है कि यहाँ पर न्यू बिगनिंग एक तरह से दिखाई दे रही है और यहाँ पर एक नया मोड़ आपकी जिंदगी में आएगा डियर, और ये बहुत जल्द होने वाला है। पार्टनर को एक मौका दें, ये आपकी अपनी मर्जी है कि आप उनको एक मौका दें, वो अपनी भूल सुधारे या नहीं सुधारते हैं, वहां पर आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इस पार्टनर को एक मौका देंगे या नहीं देंगे, ठीक है। यहाँ पर मैं आपसे यही कह रही हूँ कि गलती ऐसी करी है कि माफ करने लायक नहीं है, फिर भी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इन्हें माफ करते हैं या नहीं करते हैं। third party जो करना था कर चुकी डियर, इसकी भी गलती माफ करने लायक नहीं है। अब इसका बुरा समय आ गया है और इसके बुरे समय में मैं देख रही हूँ कि इसको हार्ट ब्रोकन वाली एनर्जी से गुजरना पड़ेगा। इसके दिल को भी उतना ही तकलीफ होगा जितना कि आपके पार्टनर अभी इस तकलीफ से, इस एहसास से गुजर रहे हैं। वो चीज यहाँ पर दिखाई दे रही है। third party जो करना था कर चुकी है। अब डियर मुझे ऐसा भी लग रहा है कि यहाँ third party जो है चाल चलती हुई दिख रही है। चाल, इसका जो माइंड है ना वो कुछ ना कुछ करता ही रहता है। यहाँ पर देखिए इस कार्ड को, ये शांत नहीं बैठी है। अगर ये बैठी है तो कुछ ना कुछ इसकी क्रियाएं चल रही है, कुछ ना कुछ एनर्जीज इसके हाथ में है और डियर ये इस एनर्जीज का यूज कर रही है। ऐसा लग रहा है कि ये third party कुछ चालें चलने के बारे में सोच रही है। वो लोगों से आपके बारे में तरह तरह की अफवाह कर रही है, अफवाहें फैला रही है और हो सकता है आपकी प्रगति, आपकी खुशी देखी नहीं जा रही है इस third party से, उससे गलत बातें लोगों से बोल रही है। क्योंकि हो सकता है ये third party अगर फैमिली है तो हो सकता है कि इसने लोगों को ऐसा बता रखा है या ऐसा बताने की कोशिश कर रही है कि आप गलत हैं, आप जो है चीजों को समझते नहीं हैं, आप चीजों को समझाने की कोशिश नहीं करते हैं, ना ही समझने की कोशिश करते हैं। तो आपके बारे में ये third party लोगों से तरह तरह की अफवाहें फैला रही है।
इस third party से आपकी खुशी नहीं देखी जा रही है। और डियर आपको गलत बातें लोगों तक पहुंचाने के लिए यहाँ पर गलत गलत डिसीजन ये third party ले रही है, आपको नीचा दिखाने की कोशिश कर रही है ये third party. third party मुझे ऐसा लग रहा है धो, आपको धोखेबाज भी कह रही है। third party ने लोगों के सामने, दुनिया के सामने, समाज के सामने आपको धोखेबाज कह दिया, मुंह मुंह तोड़ कह दिया कि मुंह बंद नहीं रखती है, मुंह बहुत लगते हैं, मतलब होता है ना कि आ, हर बात का जवाब पलट के देना, इस तरह का, और लालची आपको बता दिया गया है। यहाँ पर रिश्तों को, लोगों को गलत बातें बताकर ये third party आपकी रेपुटेशन को गिराने की कोशिश भी यहाँ पर कर रही है। रिश्तों की कद्र आपको नहीं है, ऐसा भी ये third party कह रही है। आप किसी से रिश्ता नहीं रखते हो, जबकि ये third party अच्छे से जानती है कि आप बिजी हो। third party हो सकता है फ्री है, third party के पास में बहुत टाइम है, फालतू बैठी रहती है, इधर घूमना उधर घूमना, है ना, चुगल करना, ये third party के पास में टाइम हो सकता है। आपके पास में बिल्कुल टाइम ना होते हुए भी आप लोगों को समझते हैं, आप लोगों को कहीं ना कहीं टाइम देने की पूरी पूरी कोशिश करते हैं, पर ये third party जो है इसका दिमाग पूरी तरह से खराब हो गया है। लोगों में आपकी चर्चाएं करके, लोगों में आपके बारे में बुरा बोल के इसके दिल को सुकून मिल रहा है, पता है, क्योंकि ये आपको नीचा दिखाना चाहती है, ये अपने मन को सुकून दे रही है आपको नीचा दिखाकर। तो यहाँ पर third party आपके पीछे हाथ धो के पड़ गई है। और डियर third party लोगों को, सबको बताने की कोशिश कर रही है कि आप रिश्तों की कद्र नहीं करते हो, आप कैसे हो, ये लोगों को बताने की जरूरत नहीं है। लोगों को पता है कि आप जो हैं, आप पूरी चीजों को संभाल कर चल रहे हो, आप सबका भला चाहते हो। कहीं ना कहीं आपने फैमिली को लेके काफी टाइम चला है, लेकिन आज स्थितियां, परिस्थितियां ऐसी कर दी गई है लोगों द्वारा कि आप जो है, आपको लोग मतलबी कह रहे हैं, आपको लोग जो है बुरा कह रहे हैं। तो ये सब किसने रचा है? third party का रचा हुआ कारनामा है। ये third party के ही काले कारनामे हैं जो आपको दुनिया के सामने इसने बुरा बताने की कोशिश करी है। और कुछ अपने हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जो आपके अपने सगे संबंधी है, जिसने आपकी दुनिया को पूरी तरह से बर्बाद करा है। इस third party के साथ मिलकर उन लोगों ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी आपको बदनाम करने में, आपका खाया और आप ही की थाली में छेद किया है इन लोगों ने। ऐसे भी कुछ लोग आपकी जिंदगी में शामिल हैं जो third party का बराबर से साथ दे रहे हैं आपकी बर्बादी में। यहाँ पर इन लोगों की गलती माफ करने लायक बिल्कुल भी नहीं है। आप सबका भला चाहते हो, आप एक हो सकता है आपने पास्ट में पूरी फैमिली को ज्वाइन रखने की कोशिश करी, सबको समझने की कोशिश करी, सबकी भावनाओं को आपने समझा, पर लोगों ने यहाँ पर आपका यूज करा अपनी मतलब के लिए। दूसरों की भावनाओं का मजाक नहीं बनाया आपने कभी, लेकिन लोगों ने आपकी भावनाओं का मजाक जरूर बनाया, आपकी रेपुटेशन का मजाक बनाया गया, कई बार आपको जलील किया गया। ये चीजें यहाँ पर इस third party की तरफ से आपके ऊपर प्लानिंग करी गई है, परंतु लोगों ने आपका फायदा जो उठाया है ना, अब आप बेपरवाह हो गए हो, बेपरवाह। मेरे व्यूअर्स, जो आप हो ना, आपको अब कोई फर्क नहीं पड़ता कि लोग क्या कहते हैं, क्या कर रहे हैं, क्या हो रहा है, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता। लोग आपके बारे में क्या बोलते हैं, सोचते क्या हैं, फर्क नहीं पड़ता आपको। यहाँ पर आपने अपने आप में चेंज लाया है। देखिए, यहाँ पर आपने जो अपने आप को बदला है, कहीं ना कहीं आप सेल्फ लव करने लगे हो। हो सकता है पहले आप दूसरों के लिए जीते थे, दूसरों के लिए करते थे, तब तक आप बहुत अच्छे थे, लेकिन जब से आप अपने ऊपर ध्यान दे रहे हो, जब से आप अपने आप से सेल्फ लव करने लगे हो, दुनिया की नजरों में चुभने लगे हो, दुनिया आपको बुरा बोलने लगी है, दुनिया आपके लिए तरह तरह की बातें कर रही है। और जो सबसे ज्यादा मेन है वो है third party, आपकी घर की ही third party, जो आपको नीचा दिखाने की हर मुमकिन कोशिश कर रही है। लोगों के सामने, समाज के सामने, दुनिया के सामने आपको सपोर्ट ना करते हुए आपको ही गलत ठहराया गया है। third party ने पहले आपको अपने जाल में फंसाया था। हो सकता है third party का आप बहुत अच्छे से ध्यान रखते थे, third party की आप बातें भी मानते थे, अगर ये फैमिली थी तो आप उसकी सुन रहे थे और वो आपको कहीं ना कहीं मानसिक पीड़ा भी दे रही थी, मानसिक तकलीफ भी दे रही थी, है ना, बहुत ज्यादा आपके ऊपर डोमिनेट कर रही थी। फिर भी आप मजबूर थे, मजबूर थे ना, इसीलिए तो आप उसका डोमिनेशन सुन रहे थे, डोमिनेट कर रही थी तब भी आपने उसको एक्सेप्ट किया। ये चीज यहाँ पर दिखाई दे रही है। मानसिक पीड़ा से भी आप गुजरे, लेकिन आपने आवाज नहीं उठाई। क्यों? क्योंकि आपकी कुछ मजबूरियां थी, आपके हालात ऐसे थे। अब आप मजबूत दिख रहे हो, अब आप स्ट्रांग दिख रहे हो, आप अब स्ट्रेंथ में आते हुए दिख रहे हो। आपके अंदर जो स्ट्रेंथ आई है ना, वो एक जबरदस्त स्ट्रेंथ में यहाँ पर देख रही हूँ, पावर में आपके अंदर देख रही हूँ कि आप अब चेंज हो रहे हो, आप अब किसी के ऊपर डिपेंड नहीं हो, को डिपेंडेंसी से आप बाहर निकल रहे हो। पहले आप डिपेंड थे, को डिपेंडेंसी में रहते थे, मजबूर थे, लेकिन अब आपने लोगों की परवाह करना छोड़ दिया है। आपको अब किसी की बात का फर्क नहीं पड़ता, आप किसी की बात को दिल पर नहीं लेते हो, रोते नहीं हो बात बात पर। अब आपने इस कान से सुनकर उस कान से निकालने वाली आदत डाल ली है, इसलिए परेशान है ये third party, इसलिए बेचैन हो रही है ये third party, चाल पे चाल चल रही है, अभी भी इसको शांति नहीं है। क्यों? क्योंकि आप सुकून से हैं, आपका सुकून चैन इसको देखा नहीं जा रहा, इसलिए बेचैन हो रही है, तरह तरह की बातें लोगों में फैला रही है, अफवाहें फैला रही है, आपको नीचा दिखाने की कोशिश ये third party कर रही है। आजकल आप रोते नहीं हो, आजकल आप स्ट्रांग बन गए हो। पता है, किसी के आगे गिड़गिड़ाते नहीं हो कि मेरे मुझे ये चाहिए या वो चाहिए, या कोई भी बात के लिए आपने वो आ, अपने मन से निकाल दिया है, जो मेरे नसीब का है वो मुझे मिलेगा। ऐसे सिचुएशन आपने यहाँ पर अपने लिए बना ली है। देखिए, लोगों को, third party को अभी है ना राहत नहीं है। third party जो है किसी बात को लेके बेचैन है, इसको बहुत खलबली मच रही है कि आपकी जिंदगी में ऐसा क्या आ गया, आपकी जिंदगी में ऐसा क्या हाथ लग गया जो आपको किसी की परवाह नहीं है, आपको किसी की बात का फर्क नहीं पड़ता, आप अकेले ही खुश कैसे रह जाते हो, आपको किसी की जरूरत क्यों नहीं पड़ रही है, आप किसी पर डिपेंड क्यों नहीं हो। ये third party के दिमाग में अब बातें चल रही है कि आपने ऐसा क्या हासिल कर लिया जो आप अकेले ही बहुत कुछ हैंडल कर लेते हो, बहुत ही चीजें कर लेते हो। तो यहाँ पर third party थोड़ा सा कंफ्यूज हो रही है। देखिए, हाल ही में आपकी जिंदगी में एक टावर मोमेंट आया है। हाल ही में आपने अपनी लाइफ में एक बड़े टावर मोमेंट से गुजरे हो और इस टावर मोमेंट से निकल के आपने जो लेसन सीखा है, जो कहते हैं ना कि जिंदगी पे जब बीतती है तभी इंसान समझता है, तो आपने ये टावर मोमेंट, जो धोखा खाया, जो धोखा खाया, जो पड़ाव आपने देखा, जो दिल आपका टूटा है, जिस दिल के टुकड़े आपके हुए हैं ना, आपने वहां से अवेकनिंग करी है अपनी। आपकी अवेकनिंग मैं देख पा रही हूँ, आपकी अवेकनिंग प्रोसेस हुई है और आपने अपनी जिंदगी से जो लेसन सीखा है ना, उसके बाद आप दोबारा वो गलती नहीं करोगे। क्योंकि इंसान गलती एक बार करता है, लेकिन जब वो लेसन सीख जाता है जिंदगी के, जब उसको पता चल जाता है कि हमने कहाँ ठोकर खाई है, तो वो गलती दोबारा वो नहीं करता है। तो यहाँ पर आप अब वो गलती नहीं करना चाहते। इसी बात का गम इस third party को बहुत ज्यादा हो रहा है। आपसे ज्वेलस है ये third party, आपकी मेहनत से जलती है, आपके सक्सेस से जलती है ये third party. इसको बहुत प्रॉब्लम होती है अगर कोई आपके बारे में तारीफ कर दे, अगर कोई आपको कहीं ना कहीं ऊपर दिखाने की कोशिश कर दे, ऊंचा रखने की बात कर दे, या आपके बारे में बहुत अच्छी अच्छी बातें की जाए, तो ये third party को बहुत प्रॉब्लम होती है, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है, बहुत ज्यादा ज्वेलसी इसके अंदर है। और डियर, ये लोग third party जो है, आपकी third party जो है हारी है, यहाँ पर किसी बात की मात इसको पड़ी है और हो सकता है यहाँ पूरी ताकत लगाएगी ये third party कि आपको बर्बाद करे। इसने कोशिश करी है, ऐसा नहीं है कि इसने कोशिश नहीं करी है आपको जलील करने की, आपको लोगों के बीच में नीचा दिखाने की, इसने पूरी पूरी ताकत लगाई है, लेकिन शायद इसके एफर्ट्स कम पड़ गए, क्योंकि आपने जो यहाँ पर विक्ट्री हासिल करी है, आपकी विक्ट्री से इन लोगों को बहुत प्रॉब्लम हो रही है। जो लोग आपसे ज्वेलस है, जो third party आपकी जिंदगी में तबाही लाना चाहती है, जो आपकी जिंदगी में छुप छुप के गलत कर रही है, वो बहुत ज्यादा परेशान है क्योंकि आपने विक्ट्री हासिल करी है, आपको विक्ट्री मिली है डियर। यहाँ पर यूनिवर्स की तरफ से, डिवाइन की तरफ से आपको विक्ट्री मिली है। ये आपका नसीब है कि आप जीत गए हैं और ये third party यहाँ पर हारी है, इसको बहुत बड़ी हार मिली है। और डियर, यहाँ पर हारती हुई third party पूरी ताकत लगाने की कोशिश कर रही है वापस से आपको बर्बाद करने के लिए।
ये अपनी पूरी ताकत लगा रही है, सुकून से जीने नहीं देना चाहती है। आपकी जिंदगी, आपकी लाइफ को ये खराब करने की पूरी पूरी कोशिश कर रही है, अपनी जिद पर है डियर ये third party. अगर आप देखें तो मैं आपको बता दूं कि ये third party अभी भी अपनी जिद पर है। आपकी आत्मा को चोट पहुंचाना इसका काम है। हो सकता है कि ये third party कुछ बोलती नहीं है पर ऐसे बिहेव करती है, इस तरह से ट्रीट करती है कि आपकी आत्मा झंझोड़ जाती है, आपके दिल को ठेस पहुंचाने की पूरी पूरी कोशिश करती है। इसने आपके partner को आपसे हमेशा के लिए अलग कर दिया है। इस third party की वजह से आपका partner आपको धोखा देने लगा था। इस third party की वजह से आपका partner जो है आपसे झूठ बोलने लगे थे, है ना। यहाँ पर देखिए अब इस third party ka Karma टाइम आ गया है। third party को भी अपनी जो गलतियां करी है वो माफी के लायक तो है नहीं, तो जब यूनिवर्स माफ नहीं कर रहा तो फिर क्या फायदा। इस third party की गलतियां माफी के लायक नहीं है डियर, ये समझ लीजिए। आपको जो दिया उसका वैसा ही होगा, इसने जो आपकी लाइफ में दिया है वो इसे रिटर्न मिलेगा। सगे संबंधी भी बुरी नजर आपके ऊपर रखते हैं, आपके रिश्ते पर लोगों ने बहुत बुरी बुरी नजर रखी है ताकि आपका रिश्ता टूट जाए। काफी लोगों ने काफी हाथ पैर मारे हैं इस रिश्ते को तोड़ने के लिए, लेकिन कुछ लोगों के रिश्ते टूट गए, कुछ लोगों के रिश्ते में टावर मोमेंट आ गया, कुछ लोगों का partner ब्रेकअप हो गया, कुछ लोगों के रिश्ते जो हैं आज भी कहीं ना कहीं ऐसे ही मतलब बीच सिचुएशन में लटक रहे हैं। क्यों? क्योंकि इस third party ने बहुत तगड़े तरीके से आप लोगों के बीच में दरार लगाई थी, है ना। बहुत रुलाते हैं आपके partner. हो सकता है कि आपके partner third party के साथ में मिल चुके थे, आज भी ऐसा ही दिख रहा है कि इन्होंने third party के रहते आपको कभी खुशी नहीं दी, आपको हमेशा रुलाने की कोशिश करी, आपको कभी समझा नहीं, आप इनको अनकंडीशनल लव देते रहे, आप इनको प्यार देते रहे, लेकिन ये partner उन चीजों को समझ नहीं पाए, उन चीजों को जान नहीं पाए। आपको partner की किसी बात पर यकीन नहीं होता है। अब क्यों क्यों यकीन करेंगे आप? क्योंकि partner ने तो ही झूठ की शुरुआत करी, partner ने ही तो third party का पूरा पूरा साथ दिया है। आज third party ने इतना मुंह खोला है, या third party ने आपको लोगों में जलील करा है, या third party ने आपको बुरा बनाया है, तो इसमें आपके partner की गलती है कि वो स्टैंड नहीं ले पाए, वो खड़े नहीं हो पाए उस जगह पे। अगर आपका partner उस जगह पे खड़ा होता, उस जगह पे स्टैंड लेता, तो शायद ये third party आज आपके लिए इतना बुरा लोगों से नहीं बोलती, अफवाहें नहीं फैलाती, आपकी जिंदगी में ये टावर मोमेंट देखना ही नहीं पड़ता, क्योंकि स्टैंड नहीं लिया। आपके partner भी कसूरवार थे, आपके partner खुद धोखेबाज थे, जो वो अपनों का साथ देते रहे, आपको कहीं ना कहीं इग्नोर किया, आपको गलत ठहराने की कोशिश करी, आप में गलतियां ढूंढी, आपके साथ में गलत किया। तो हार्ट ब्रोकन वाली एनर्जी आपके partner की तरफ से है और ये गलतियां आपके partner ने करके खुद अपने रास्ते अलग करे हैं। तो यहाँ पर ये क्लियर है कि आपके partner जो हैं यहाँ पर उनके धोखे की सजा भी उनको मिल रही है। गलती किसी की भी माफ नहीं होगी, ना ही third party की गलती माफ करने लायक है यूनिवर्स की तरफ से, ना ही आपकी तरफ से, क्योंकि जो इन्होंने बीज बोया है वो बीज इनको खुद ही काटना पड़ेगा, क्योंकि इन्होंने गलत अंजाम किया, गलत तरीके से आपके साथ में खिलवाड़ किया, इनको भी ठेस पहुंचेगी। ठीक है, आपका partner तो है ही पेनफुल सिचुएशन में, इसकी लाइफ है ही पेनफुल सिचुएशन से गुजर रही है, इसकी बातें नहीं सुनेंगी आप, नहीं सुनोगे अब अब आपको इस पे ट्रस्ट ही नहीं है, क्योंकि आपको लगता है कि यार ये क्या बोल रहा है, क्या नहीं बोल रहा है। एक बार धोखा दिया, दो बार धोखा दिया, तीसरी बार धोखा दिया, आपने कई गलतियां इस इंसान की माफ करी है, कई बेवकूफियां इसने ऐसी करी है जहां पर आपने अपने दिल पर पत्थर रखकर इसको माफी दी है, लेकिन इस इंसान ने आपको जो जलील किया लोगों के सामने, जिसके भी सामने इसने जलील किया ना, वो आप आज तक नहीं भूले हो। मुझे ऐसा लग रहा है कि आपने इस इंसान को दिल से निकाल दिया है, आउट कर दिया है। ये रिश्ता है सिर्फ नाम का रिश्ता है, आपने इस इंसान को अपनी जिंदगी में इतनी सी भी जगह नहीं दी है। बस दुनिया के सामने, समाज के सामने आप ये रिश्ता निभा रहे हो कि आपका इस इंसान के साथ में रिश्ता है। हालांकि इनके जो फैमिली थी या फिर ये third party कोई मदर इश्यू था, जो भी था, उसने भी कोई कसर नहीं छोड़ी आपकी जिंदगी में आग लगाने में। तो यहाँ पर दोनों ही कसूरवार है, third party और आपके partner. इनकी गलती माफ करने लायक बिल्कुल भी नहीं है और आप इनके इशारों पर अब नहीं चलने वाले। बहुत चल लिया आपने, बहुत कोशिश कर ली, अब आप ऐसी एनर्जी में हो, आता है तो आ, नहीं तो जा, ये वाली एनर्जी आपकी मुझे दिखाई दे रही है। और third party का आपको किसी तरह की परवाह नहीं है। third party ने आपको जो जलील किया है, जो चीजें करी है, आपने ऊपर वाले पे छोड़ दिया है कि ऊपर वाला उन चीजों का हिसाब ले लेगा, उन चीजों के लिए ऊपर वाला उन third party को सजा जरूर देगा, क्योंकि आपने किसी के साथ खिलवाड़ नहीं किया, इन लोगों ने यहाँ पर आपके साथ में खिलवाड़ किया, आपकी फीलिंग्स के साथ में खिलवाड़ किया, आपको बदनाम करा लोगों के बीच में। आप अच्छे खासे थे, आपकी अच्छी खासी लाइफ थी, लेकिन आज इन लोगों की वजह से आपने बहुत ठोकर खाई है। अब कहते हैं ना, ठोकर खा खा के ही संभलता है इंसान। आप इस कदर संभल गए हो, आप इस कदर कहीं ना कहीं अपने आप में सारी चीजों को समझ गए हो कि आपने विक्ट्री हासिल कर ली है। पता है, आपने अकेले मैदान में विक्ट्री हासिल करी है। उस बात का गम मना रही है ये third party की आपको किस बात की खुशी है, आपने ऐसा क्या हासिल कर लिया, आपको ऐसा क्या मिल गया कि आपकी जिंदगी सेटल हो गई, आपको किसी के सहारे की जरूरत नहीं है। उस बात का गम ये third party मना रही है। किसी के सहारे की आपको जरूरत नहीं है डियर, आपने उसे अपने जीवन से निकाल दिया है। आप अपने लाइफ पार्टनर को छोड़ चुके हो, क्योंकि उसकी गलती ऐसी थी, उसके सिचुएशन ऐसी थी कि आपने इस इंसान को अपनी जिंदगी से निकाल दिया है। गलत किया था तो आप अब उस इंसान को माफ नहीं कर रहे हो। आप चाहते थे कि ये इंसान जो है सही होए, लेकिन ऐसा है ना कि देर कर दी, वो आते आते आपके पार्टनर ने बहुत देर कर दी और बहुत हाथ से सिचुएशन जो है जा चुकी है। यहाँ पर हार्ट ब्रोकन बहुत बुरी तरह से हुआ है। आप नहीं चाहते हो कि यहाँ पर अब आप उनको माफ करो, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं यहाँ पर मेरे व्यूअर्स जिनके सीने में दिल जो है वो अपने पार्टनर के लिए ही धड़कता है, उनके लिए ही कहीं ना कहीं हार्ट ब्रोकन वाली एनर्जी है। तड़पते हो आप उस पार्टनर के लिए, आप चाहते हो कि ये फैमिली, कितने साल हो गए, दस साल से आप इस रिश्ते के लिए तड़प रहे हो और इस third party ने इस फैमिली इशू के कारण आपका रिश्ता जो एक अच्छा खासा हस्बैंड वाइफ का रिश्ता था, एक बच्चे थे, परिवार था, सब कुछ तबाह हुआ है धोखे की आड़ में। धोखा दिया गया, पार्टनर भी धोखेबाज निकला और third party फैमिली जो थी उसने कोई कसर नहीं छोड़ी आपको अलग करने में। तो ये तो चीजें हुई है कि आपके दिल को ठेस पहुंचाई गई, आपको जलील किया गया, आपको मजबूर किया गया इस रिश्ते से ब्रेकअप करने के लिए, इस रिश्ते से दूर जाने के लिए आपको मजबूर किया गया है। ठीक है डियर, तो यहाँ पर मैं आपसे यही कहूंगी कि ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप third party को माफ करते हैं या नहीं। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपने पार्टनर की गलतियों को माफ करते हैं या नहीं। क्या उस रिश्ते में आप रहना चाहते हैं? क्या गारंटी है कि ये पार्टनर जो आपको धोखा देके गया था, जिसने आपके मान सम्मान की कभी परवाह नहीं करी, जिसने लोगों के बीच में आपको हमेशा नीचा दिखाने की कोशिश करी है, क्या गारंटी है कि ये इंसान सुधर जाएगा? इसको तो अभी रिग्रेट भी नहीं हो रहा है, बस इसका दिल बोल रहा है कि ये सिचुएशन हो रही है, लेकिन इसको जरा सा भी ये एहसास नहीं है कि इसने आपके दिल को ठेस पहुंचाई है, वो भी दूसरे थर्ड पर्सन के पीछे। इसको बिल्कुल भी यहाँ पर मैं देख रही हूँ कोई वो नहीं है, बस आपका प्यार नजर आ रहा है। क्यों? क्योंकि इसको प्यार की कमी महसूस हो रही है, इसको कहीं से प्यार नहीं मिल रहा, इसको third party के साथ में प्यार नहीं मिल रहा, ना ही इसको कुछ आ, कहीं से इमोशंस फील हो रहे हैं। तो सारे जो लोग हैं ना, सिर्फ फायदा उठाने वाले लोग हैं। तो यहाँ पर इस इंसान को आपके साथ में जो इमोशंस फील होते थे, जो इमोशनली आपके साथ में ये टच थे, जो फीलिंग्स ये फील करते थे, वो इंसान तरस रहा है इन सब चीजों के लिए, है ना। बात भी करना चाहते हैं पर बात क्या करेंगे, किस मुंह से ये आपसे बात कर सकते हैं, क्योंकि बातें तो इन्होंने खराब कर दी कई सालों पहले, दस साल पहले, आठ साल पहले, तीन साल पहले रिश्ते को ठुकरा के गए, third party का हाथ थामा इन्होंने, third party के चक्कर में आपकी दुनिया से निकल गए, आपके बारे में नहीं सोचा। जब आपको इनकी जरूरत थी, जब आप इनके साथ के लिए तड़प रहे थे, तब ये इंसान आपको दूसरों के लेकर दूसरों को लेकर आपके ऊपर इल्जाम लगाकर चले गए, है ना। तो आपने अपने आप को खुद संभाला है, आपने अपने पैरों पर खुद खड़े हुए हो, आपने टावर मोमेंट देखा, आपने सिचुएशन देखी, आप रोए हो, आप तड़पे हो, आपने हर एक सिचुएशन देखी है और उस सिचुएशन से जो लेसन सीखे ना, उसके बाद में आप पक्के बिल्कुल दिल पे पत्थर रख के अब आगे बढ़ना चाहते हो, न्यू बिगनिंग करोगे। यहाँ पर कई लोगों के लिए मैं बता दूं कि आप अपनी लाइफ में कोई न्यू पर्सन की तलाश की तरफ बढ़ चुके हो, क्योंकि बहुत इंतजार करा यार इस पार्टनर का, इतना इंतजार करा कि ये धोखा छोड़ देगा, ये अपने फैमिली को समझेगा, सारी चीजों को समझेगा, मुझे भी समझेगा, पर इस इंसान ने आते आते बहुत देर कर दी। अब आप न्यू पर्सन की तलाश में हो और कई लोगों की जिंदगी में तो इस न्यू पर्सन ने दस्तक भी दे दी है भाई कि आ गया है वो न्यू पर्सन। और आजकल आप उसके साथ में बहुत ज्यादा स्पाई हो, बहुत ज्यादा वो इंसान आपके साथ में अटैच है, आपके इस तरफ है। मुझे ऐसा लग रहा है कि आपसे उम्र में छोटे हो सकते हैं वो पर्सन यहाँ पर, या फिर आप उम्र में छोटे हो। एज डिफरेंस है, कल्चर का भी थोड़ा सा फर्क यहाँ पर दिखाई दे रहा है, पर प्रपोजल बड़े जोर शोर पे चल रहा है। आप चाहते हो कि वो आपको प्रपोज कर दे या फिर वो चाहता है कि आप उसको प्रपोज कर दो। इमोशनली आप दोनों एक दूसरे को मिस भी करते हो, चाहते हो कि फीलिंग्स जो है सेम रहे, इक्वल गिव एंड टेक हो, है ना। ये वाली फीलिंग्स यहाँ पर आप लोगों के बीच में दिखाई दे रही है। आप अब जीतना चाहते हो, आप आप हारना नहीं चाहते। एक बार धोखा खा लिया प्यार में, लेकिन अब दोबारा धोखा नहीं खाना चाहते, है ना। एफर्ट डालोगे आप न्यू रिश्ते की तरफ, मुझे हंड्रेड परसेंट दिख रहा है। पास्ट की एनर्जी से आपने लेसन सीखा है, पास्ट की चीजों से आप अपने पैरों पे खड़े हुए हो। अब आप प्यार में जल्दबाजी नहीं करोगे, कोई भी रिस्क आप लेने से पहले सौ बार सोचोगे डियर। यहाँ पर आपके partner की तरफ से आपकी तरफ एक प्रपोजल आ रहा है, मैं आपको पहले ही बता दूं, एक प्रपोजल आ रहा है। ये आपके ऊपर है कि आप उसे किस तरह से एक्सेप्ट करते हो, लेकिन यहाँ पर निकल रहा है कि ये प्रपोजल आपकी तरफ बहुत तेजी से बढ़ रहा है। किसी तरह की अपॉर्चुनिटी भी आपकी तरफ आएगी इस प्रपोजल के साथ में, ठीक है। किसी तरह की अपॉर्चुनिटी भी आपकी लाइफ में आएगी इस प्रपोजल के साथ में। आप सक्सेस की तरफ बढ़ जाओगे, बहुत ज्यादा सक्सेस की तरफ। ओके डियर, तो ये है वीडियो कि क्या third party की गलती माफ करने लायक है, क्या आपके partner की गलती माफ करने लायक है। मुझे तो नहीं लगा कि इन दोनों की गलती को माफ किया जाना चाहिए। आपका क्या डिसीजन है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और डियर हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक एंड शेयर कीजिएगा। फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और डियर व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, किसी तरह की third party remove कराना चाहते हैं, किसी तरह का ब्लैक मैजिक रिमूव कराना चाहते हैं, रिलेशनशिप को हील कराना चाहते हैं, तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Okay dear.